ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है rotavaccine या Rotavirus Vaccine। क्लास शुरू करने से पहले बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं rotavaccine. सबसे पहली चीज़ जो rotavaccine में आपको पता होनी चाहिए that is किस तरह की वैक्सीन होती है। तो ये लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन होती है, लाइव एटीन्यूएटेड वैक्सीन होती है। अब अगली चीज़ जो इम्पोर्टेंट है ना, that is कि क्या ये ओपन वायल पॉलिसी के तहत इस्तेमाल कर सकते हैं? तो नहीं, ओपन वायल पॉलिसी के तहत इसको इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है और इसीलिए खोलने के बाद इसको विद इन फोर आवर्स या चार घंटे के अंदर इस्तेमाल कर लेना है। याद है हमने और भी पढ़ी थी कौन-कौन सी वैक्सीन्स हैं जो ओपन वायल पॉलिसी के तहत इस्तेमाल नहीं हो सकती हैं। उसमें हमने पढ़ा था कि भाई मैंने जेई दिया, उसके बाद बी किया और अब मैं रोता हूँ। तो मैंने से मी ने मीजल्स, जेई ने जापानीज इंसेफ्लाइटिस, बी ने बीसीजी और रोता is rotavaccine. तो ये चार हैं जो ओपन वायल पॉलिसी के तहत इस्तेमाल हम नहीं कर सकते हैं। ठीक, तो ओपन वायल पॉलिसी के तहत, ओपन वायल पॉलिसी होती क्या है याद है कि अगर एक बार आपने वैक्सीन वायल खोल लिया तो आप उसको, उस वैक्सीन वायल को अट्ठाईस दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। और कौन सी नहीं कर सकते हैं, that is me, JE, B, rota. तो मीजल्स, जापानीज इंसेफ्लाइटिस, बीसीजी और रोटा आप ओपन वायल पॉलिसी के तहत इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो वो यहाँ पे लिखा है कि ओपन वायल पॉलिसी के तहत रोटा इस्तेमाल नहीं हो सकता है और इसीलिए उसको विद इन फोर आवर्स आपको इस्तेमाल करना है। रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, तो ओरल होता है। उसके अलावा कितनी डोज देते हैं, तो फाइव ड्रॉप्स हम देते हैं, that is equivalent to point five M L. और कितने टेम्परेचर पे रखना है, तो दो से आठ डिग्री टेम्परेचर पे मुख्यतः रखा जाता है। ये किसका टेम्परेचर होता है, ये I L R का टेम्परेचर होता है। इसीलिए पीएचसी और सीएचसी पे हम दो से आठ degree centigrade that is I L R में रखते हैं। मगर एक्सेप्शंस जैसे कि ओपीवी में था वैसे यहाँ भी है कि स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर हमको इसको बल्क में स्टोर करना है या फिर रोटा को लॉन्ग टर्म स्टोरेज करना है तो हम इसको माइनस फिफ्टीन से माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पे भी रख सकते हैं, जो कि डीप फ्रीज़र का टेम्परेचर होता है। ठीक, तो हमने क्या पढ़ लिया इसमें, यहाँ पे लिखो R O T A rota V. तो rotavaccine में सबसे पहली चीज़ क्या, ओरल होती है।
और ये जो वी है, वी क्या डिनोट करता है आपको? वी होता है रोमन लेटर्स का फाइव, तो कितना आप फाइव ड्रॉप्स देते हो। तो ऐसे भी आप याद रख सकते हो, रोटा ओरल फाइव ड्रॉप्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ड्रॉप के थ्रू दिया जाता है और ये पिंक कलर का ड्रॉपर होता है। अब एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट है जो आपको याद रखनी है, that is ये जो rotavaccine होती है ना, इसका ये जो ड्रॉपर होता है, मुख्यतः हम rotavac ही यूज़ करते हैं अपने नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में। तो ये जो ड्रॉपर होता है ना, ये पिंक कलर का होता है, ये याद रखना, क्योंकि यही ड्रॉपर जो ओ पी वी में होता है ना, ये वाइट कलर का होता है। अगर आपको याद हो जब हमने ओ पी वी पढ़ा था तो ओ पी वी में ये जो ड्रॉपर है ये वाइट कलर का था, जबकि जब हम रोटा में याद करेंगे तो रोटा में यही ड्रॉपर पिंक कलर का होता है। ठीक, तो ये आपको डिफ्रेंशिएशन पता होना चाहिए, क्योंकि वाइवा में आपसे ओ पी वी और रोटा आजू बाजू रख दी जाती हैं, नाम छुपा दिए जाते हैं। अब बोलते हैं बताओ इसमें से ओ पी वी कौन सी है, रोटा कौन सी है, तो आप बत-, देख लोगे कि भैया पिंक कलर का ड्रॉपर है तो रोटा है, और अगर यही ड्रॉपर वाइट कलर का होगा तो ओ पी वी, ज़्यादातर ऐसा ही होता है। ठीक, तो हमने पढ़ लिया कि भाई कैसी होती है live attenuated, open vial policy के तहत नहीं इस्तेमाल होती, इसलिए चार घंटे में यूज़ कर लेनी है। रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ओरल होता है, कितनी देते हैं तो पाँच ड्रॉप देते हैं, और कितना टेम्परेचर पे, दो से आठ डिग्री टेम्परेचर पे इसको रखा जाता है। इसको minus fifteen to minus twenty five पे रख सकते हैं। तो ये तो इन जनरल हमने देख लिया। अब शेड्यूल की बात करें अगर हम कि कब कब देनी है, तो वो डिपेंड करता है किस तरह की वैक्सीन है। मुख्यतः जो रोटा होती है ना, वो तीन तरह की होती है। कौन कौन सी होती है वो तीन तरह की? एक होती है rotavac, एक होती है rotarix और एक होती है rotateq. ये तीनों हम देखेंगे, that is rotavac, rotarix और rotateq. तो ये तीनों वैक्सीन हम अलग-अलग देखेंगे कि किस तरह की होती हैं और कब कब इसको देना है। सबसे पहली चीज़ जो है rotavac जो है वो मोनोवैलेंट वैक्सीन होती है। इसकी तीन डोजेस दी जाती हैं, छः वीक, दस वीक और चौदह वीक में। कुछ याद आया? छः वीक, दस वीक और चौदह वीक हमने कहाँ पढ़ा था? यस, हमने इसको नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में पढ़ा था। तो जो rotavac है वो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में दी जाती है। ये आपको देख सकते हैं यहाँ पे, ये आपकी rotavac है। सिंपल ओपीवी जैसा इसमें भी ड्रॉपर लगा रहता है, बस ये पिंक कलर का ड्रॉपर होता है, इसको ओरली दी जाती है, that is हमारी rotavac. ठीक, सेकेंड नंबर पे आती है rotarix. rotarix जो होती है वो मोनोवैलेंट वैक्सीन होती है। इसकी दो डोजेस दी जाती हैं, दो महीने और चार महीने की एज में। इसमें जो स्ट्रेन यूज़ होता है वो ह्यूमन स्ट्रेन होता है। अब इसमें याद रखने वाली चीज़ क्या है कि ये जो दो डोजेस हम दे रहे हैं ना दो महीने और चार महीने में, अगर मान लो थोड़ा बहुत लेट हो जाए या कुछ हो भी जाए ना, तो याद रखना कि इसको चौबीस हफ्ते के बाद आपको नहीं देनी है, या it must be completed in twenty four weeks, यानी कि चौबीस हफ्ते के बाद इसको आपको नहीं देना है। कैसे याद करोगे? तो ये दिख रहा है आपको दो महीना और चार महीना, तो इससे हो जाएगा, आप याद कर लोगे चौबीस हफ्ते। तो ट्वेंटी फोर वीक्स के बाद आपको नहीं देनी है। एक्चुअली ये जो ट्वेंटी फोर वीक्स है, अगर आप देखो तो सिक्स मंथ, लगभग सिक्स मंथ होते हैं, तो ट्वेंटी फोर वीक्स के बाद आपको rotarix नहीं देनी है। ठीक, अब ना एक और चीज़ इसमें rotarix में याद रखना है, देखो ये दिख कैसी रही है, आपको दिख रहा है ये rotarix एकदम ये इंजेक्शन टाइप की रखी हुई है। तो आपके सामने ना अगर आपके म्यूज़ियम में rotarix है, आपके मेडिकल कॉलेज के म्यूज़ियम में, तो आपको ना ये रैपर हटा देते हैं, वो वो सिर्फ ये ऐसे खोल के रख देते हैं। अब बताओ कि इसका रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, तो आपको ये ना इंजेक्शन जैसी दिखती है तो आप बोल देते हो वो I am या सबक्यूटेनियस या इंट्राडर्मल, नहीं, ये देखो ये ऐसे इसको ओरली ही दिया जाता है। इनफैक्ट इसके रैपर में भी लिखा ही हुआ है ओरल एडमिनिस्ट्रेशन, ओरल सस्पेंशन, और यहाँ पे नो इंजेक्ट की इंजेक्ट आपको नहीं करना है। तो आपको क्लियर है कि ओरल तो rota vaccine हैं ही, मगर ये जो इंजेक्शन जैसी दिख रही है ये इंजेक्टेबल नहीं है, ये ओरल ही है। समझ गए? तो इससे आप कंफ्यूज नहीं होना। ठीक, तो पहली हो गई rotavac, दूसरी हो गई rotarix. अब तीसरे नंबर पे जो आती है ना, that is rotateq. Rotateq जो है एकदम नई वाली वैक्सीन है, ये नई नई आई हुई है। ये मोनोवैलेंट नहीं होती है, बाकी दो मोनोवैलेंट थी, ये है पेंटावैलेंट वैक्सीन। इसकी तीन डोजेज होती हैं, दो महीने, चार महीने और छः महीने। इसमें जो स्ट्रेन यूज़ होता है, याद है हमने rotarix में देखा था ह्यूमन स्ट्रेन बस है, जबकि rotateq जो है ना इसमें दोनों ही का मिला के है, बोवाइन और ह्यूमन स्ट्रेन को मिला के बनाया जाता है, इसीलिए इसको बोवाइन ह्यूमन रिअसॉर्टेंट स्ट्रेन कहते हैं। रिअसॉर्टेंट का मतलब क्या होता है, हम मिक्सिंग करते हैं जेनेटिक मटेरियल की, that is reassortant. तो बोवाइन ह्यूमन रीअसॉर्टेंट स्ट्रेन हम rotateq में इस्तेमाल करते हैं।
अब एक और चीज़ याद रखनी है कि ये जो हमने बोला ना इसकी तीन डोजेज होती हैं, दो महीने, चार महीने और छः महीने, तो ये जो आखिरी डोज है ना इसको बत्तीस वीक के अंदर लग जानी चाहिए। मतलब कि विद इन थर्टी टू वीक्स आपको ये तीनों डोज कंप्लीट कर लेनी है, उसके बाद आपको नहीं जाना है। और एक और चीज़ है कि ये जो पहली डोज देते हैं ना हम दो महीने में, ये पहली डोज अगर डिले होता भी है होता भी है तो बारह हफ्ते के बाद आपको नहीं देनी है, ठीक है। तो दो चीज़ आपको याद रखनी है, पहला कि विद इन थर्टी टू वीक्स आपको इसकी तीनों डोज कंप्लीट कर लेनी है, और दूसरी चीज़ कि जो पहली डोज है वो बारह हफ्ते के बाद आप नहीं लगा सकते हो। अब आपका सवाल है क्यों नहीं लगा सकते हैं, तो क्योंकि अगर आप इसकी पहली डोज बारह हफ्ते के बाद लगाते हो तो आपको इंटुससेप्शन कॉम्प्लिकेशन के तौर पे बच्चों में इंटुससेप्शन देखने मिल सकता है, इसलिए आप बारह हफ्ते के बाद इसको नहीं लगाते हो। और इसीलिए जो कैचअप कैंपेन्स होते हैं ना, कैचअप कैंपेन्स क्या होते हैं? कैचअप कैंपेन्स होते हैं कि जो छूट गए बच्चे उनको, या जैसे कोई माइग्रेटरी पॉपुलेशन है वहाँ पे उनको, अब किसी बाहर के शहर से आपके यहाँ माइग्रेटरी पॉपुलेशन आई, बहुत सारे लोग आपके यहाँ आए, जैसे कि अभी कोविड अनलॉक हुआ था तो बहुत सारे लोग बाहर से वापस अपने घरों में आ गए, तो उनके लिए हमने क्या शुरू किया था, उनके लिए हमने कैचअप कैंपेन शुरू किया था कि भाई जो छूट गए हैं उनको ढूंढ के पकड़ लो या उनको पकड़ के लगा दो, दैट इज़ कैचअप. मगर इस कैचअप कैंपेन में एक पंगा होता है, कई बार हमको बच्चों की एग्जैक्ट एज नहीं पता होती। अब अगर हमको एग्जैक्ट एज नहीं पता होगी और गलती से वो बच्चा बारह हफ्ते से ज़्यादा उम्र का होगा तो पता चला हमने रोटा लगा दिया और उसको इंटुससेप्शन हो गया। इसीलिए कैचअप कैंपेन के लिए ये वैक्सीन अच्छी नहीं है, क्योंकि हमको एग्जैक्ट एज बच्चों की नहीं पता होती है। तो अगर बारह हफ्ते से ऊपर का वो बच्चा हुआ और हमने लगा दिया तो भैया इंटुससेप्शन हो सकता है, और इसीलिए हमको कैचअप कैंपेन में इसको नहीं दी जाती है। समझ गए? तो ये आपको थोड़ा सा rotateq के बारे में भी पता होना चाहिए। अगर आप देखो कि ये कैसी दिखती है तो ये देखो फेविक्विक लगाते हैं ना हम, वैसी फेविक्विक जैसी ये दिखती है। फेविक्विक की वो छोटी पाँच रुपये वाली आती है ना, तो ये उसी के जैसी बिल्कुल दिखती है। तो इसको आप ओरली ऐसे देते हो। तो तीनों ही ओरली हैं, बस थोड़ा थोड़ा फ़र्क है। पहली दो मोनोवैलेंट हैं, तीसरी पेंटावैलेंट है। अब कैसे याद करेंगे, तो तीनों को अलग अलग कैसे याद करेंगे, तो आप rotavac को देखो तो यहाँ पे क्या है, तीनों में रोटा तो सेम है, बस एक में वैक है, एक में रिक्स है और एक में टेक है, ठीक। तो सबसे पहली चीज़ अगर हम वैक को देखें तो वैक से क्या याद आता है सबसे पहले, दैट इज़ वैक्सीन शेड्यूल, ठीक है। तो वैक्सीन शेड्यूल का मतलब क्या है? That is immunization schedule, that is national immunization schedule. तो वैक से आपको पता होना चाहिए कि वैक जो है वो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल वाली है, तो आपको वैसे ही याद आ जाएगा छः दस चौदह, ठीक है। और मोनोवैलेंट तो ये होती है, ठीक। तो अगर आप वैसे भी देखो तो यहाँ पे जो एम है इसमें भी एक वी आपको मिल जाएगा, तो जो वैक है वो मोनोवैलेंट होती है, ठीक। उसके बाद अगर आप इक्स पे आओ, rotarix पे, तो इसमें आप देख रहे हो कि रोटा तो कॉमन है, इसमें है रिक्स, तो आई है इसमें, आई फॉर इंजेक्शन, तो इंजेक्शन जैसी कौन सी दिखती है? rotarix इंजेक्शन जैसी दिखती है, तो आई फॉर इंजेक्शन, इंजेक्शन जैसी rotarix दिखती है, तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद आती है rotateq, rotateq, तो इसमें जो शब्द या इस्तेमाल करना है, जो अक्षर, वो है टी। अब आप देखो तो पेंटावेलेंट में भी टी है, उसके बाद ये जो rotateq होती है रीअसॉर्टेंट होती है, तो देखो इसमें भी दो दो टी हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे इंटुससेप्शन, तो इसमें भी टी है। तो आप rotateq में याद रख सकते हो कि भाई T for pentavalent, T for assortment and T for intussusception, तो ये भी आप याद कर सकते हो। उसके अलावा rotateq में जो याद रखना है दैट इज 32 वीक और 12 वीक, तो ऐसे याद रख सकते हो ये दो महीना और चार महीने, तीन डोजेस कौन कौन सी हैं, दो महीने, चार महीने और छः महीने। तो दो और चार को साथ में उठा लो तो दैट इज बन जाएगा हमारा चौबीस, चौबीस को डिवाइड कर दो आप दो से तो हो जाएगा बारह, तो पहली डोज बारह हफ्ते में। उसके बाद चार और छः उठा लो तो छः चार चौंसठ, चौंसठ को आप दो से डिवाइड कर दो तो हो जाएगा थर्टी टू, तो थर्टी टू वीक में आपको इसको कंप्लीट करनी है। तो बारह हफ्ते, बत्तीस हफ्ते और दो चार छः महीने। तो ऐसे आप rotateq, rotarix और rotavac के बारे में थोड़ी और चीज़ें याद कर सकते हो। अगर मैं बात करूं क्वेश्चंस की, तो थ्योरी एग्जाम में आपको rota vaccine या rotateq पे आपको शॉर्ट नोट आ सकता है और आता भी है। अगर मैं बात करूं स्पॉट्स की, तो ज़्यादातर जो म्यूजियम्स होते हैं Communitymedicine डिपार्टमेंट के मेडिकल कॉलेजेस में, वहाँ पे ना rotavac ज़्यादातर रखी रहती है, क्योंकि मुख्यतः यही नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में रख रहे हैं। तो आपको स्पॉट्स के लिए rotavac तो पता होनी चाहिए कि भाई वो कब, क्यों, कब देते हैं, कैसे देते हैं, कितनी देते हैं और कब तक दे सकते हैं। तो विद इन फोर आवर्स आप इसको दे सकते हो खुलने के बाद।
स्पॉट्स के लिए। अगर मैं वाइवा की बात करूं तो वाइवा में आपसे पूछा जाता है किस तरह की वैक्सीन होती है, ओपन वायल पॉलिसी के तहत इस्तेमाल होती है कि नहीं और कब तक दे सकते हैं, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, कितनी ड्रॉप्स देते हैं, rotavac के बारे में पूछा जाता है कि मोनोवैलेंट होती है कि पेंटावैलेंट, rotarix और rotateq के बारे में आपसे पूछा जाता है कि भाई मोनोवैलेंट है कि पेंटावैलेंट है। उनके rotarix के शेड्यूल पूछ लिया जाता है कब कब देते हैं, और rotateq का भी शेड्यूल पूछ लिया जाता है कब तक देते हैं। उसके अलावा वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपसे पूछी जाती है that is कब नहीं देना है, तो rotarix को 24 हफ्ते के बाद, और rotateq में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो पूछी जाती है कि 12 हफ्ते के बाद पहली डोज क्यों नहीं देनी है, क्योंकि इंटुससेप्शन करा सकता है। ठीक, तो ये कुछ क्वेश्चंस जो आपको वाइवा के लिए पता होने चाहिए। उसके बाद अगर मैं एमसीक्यूज़ की बात करूं तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी वेरियस पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक एमसीक्यू आपको यह आया है, क्या इसको माइनस फिफ्टीन से माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पे रख सकते हैं? तो हाँ, स्टेट लेवल पे इसको और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे रख सकते हैं। उसके अलावा आपको एमसीक्यू ये भी आया है कि रिअसॉर्टेंट स्ट्रेन कौन सा होता है, तो रिअसॉर्टेंट स्ट्रेन जो होता है वो rotateq में इस्तेमाल करते हैं, और इंटुससेप्शन जो होता है वो कॉम्प्लिकेशन के तौर पे देखा जाता है rotavaccine या rotateq का। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको rotavaccine में पता ही होनी चाहिए। Thank you.